मैं द्रष्टा हूँ, ये मैं समझ सकता हूँ, ये प्रश्न है आपका। जो बुद्धि इस समय समझ रही है, जो बुद्धि इस समय अपने आप को देह जान रही है, जो बुद्धि इस समय अपने आप को इस विषय को समझने के लिए आतुर जान रही है, वो बुद्धि आपके स्वरूप से ऐसे ही अलग है जैसे आपका हाथ या पैर। अब आपका हाथ नहीं समझना चाह रहा, हाथ में बुद्धि नहीं है, समझना कौन चाह रहा है? बुद्धि। आपकी आँख नहीं समझना चाह रही इस विषय को, क्योंकि आँख क्या कर सकती है? देखना, पर वो भी तब जब बुद्धि आँख के साथ जुड़ती है। ये विषय आपका कान नहीं समझना चाह रहा, क्योंकि कान, आँख, नासिका, रसना, त्वचा, आपकी पाँचों ज्ञान इंद्रियों में काम बुद्धि ही करती है। अब ये कौन सा रंग है, ये आपकी आँख बता रही है कि आपकी बुद्धि?
ये मेरी बुद्धि बता रही है मेरी स्मृति स्मृति।
हाँ हाँ, स्मृति जो है वो मन में है, और स्मृति से बुद्धि ने जैसे सोचा कि मैं इसको ऑरेंज बोलूं, मैं पीच बोलूं, मैं ऑकर बोलूं, है ना। अंग्रेजी की अगर भाषा में जाएँ तो हर कलर की टोनालिटी से उसका नाम एक अलग हो जाता है। तो अब जो भाषा आपने सीखी है उस स्मृति में है, रंग स्मृति में है, तो मन ने, मन बुद्धि ने आँख से बाहर देखा तो आँख ने नहीं जाना, जाना तो मन बुद्धि ने। आँख सिर्फ खिड़की है जिससे मन बाहर गया। सही? आपने अपना नाम बताया, वो भी आया आपकी स्मृति से। आपकी उम्र पूछूँगी वो भी आएगी स्मृति से। घर का पता पूछूँगी तो वो भी आएगा स्मृति से। परिवार में कौन है पूछूँगी तो कहाँ से आएगा? स्मृति से। तो जिसमें ये सब स्मृतियाँ हैं सो है मन, और जो इन स्मृतियों की बेसिस पे निश्चय बनाता है हम उसी को बुद्धि बोलते हैं। Right? Mind and intellect difference, मन और बुद्धि का ये इतना भेद होता है। जो, जो जानता है वो बुद्धि है, जो स्मृतियों को निकालता है वो चित्त और मन। अब उसमें थोड़ी और बारीकी होती, मन और चित्त, चित्त मतलब सबकॉन्शियस माइंड हो गया, राइट?
और जब हम कहते हैं एक चौथा एलिमेंट है इसमें जिसे हम कहते हैं अहंकार। अहंकार मतलब ये ही सत्य है, या जैसे पूछा कि ये पीला है कि कौन सा रंग है, तो आपके मन ने थोड़ा सोचा, स्मृति ने डब्बा खोला, क्या है क्या है, तो बोले नहीं ये पीला है, ये dark yellow, dark yellow with the red in the centre and a green line also. तब ये, ये सब कहाँ से निकल रहा? आपकी स्मृति से, आपके मन से। और जब कंक्लूजन बन जाता है तो उसको हम बुद्धि बोलते हैं, ठीक है। तो हमारी समझने का काम बुद्धि करती है और उसके सहायक मन भी होता है, चित्त भी होता है। और फिर जो चीज़ समझ आती है उसे हम कहते हैं कि ये, ये जो भी हो ऐसे। अच्छा एक बात बताओ, जब गहरी नींद होगी तो क्या उस समय पर कुछ सुनना समझना हो सकता है? नहीं, है ना। गहरी नींद में कुछ भी सुनना समझना नहीं हो सकता। अब उसमें क्या कान बहरा हो जाएगा? नहीं, आभास नहीं है। The connectivity to the ear and the brain is kind of compromised. Why sleep is over. नींद जो है वो एक संबंध विच्छेद करा देती है। अब सोते सोते में अगर नींद खुल गई, आंख ना खोली हो, ऐसा होता है कि नहीं? नींद खुल गई है, आंख नहीं खोली है, तो आप बाहर की सब आवाज़ें सुनने लग जाती। जब नींद थी तो कुछ नहीं सुन रहा था, जब नींद टूट गई, आंख ना खोलो तो भी सब सुनना शुरू हो जाता है। तो हमारा बाहर संसार से जो कनेक्शन है वो इस मन बुद्धि के जरिए बनता है, करेक्ट? अब मैं शरीर हूं या आत्मा, ये भी बुद्धि ही सोच रही है। अब इसमें हम एक, एक स्टेप हम और आगे लेके चलते हैं आपको। बुद्धि अपने आप से सोच रही है या बुद्धि को किसी चेतन शक्ति की प्राप्ति होती है तो बुद्धि सोचती है,
किसी शक्ति की वजह से।
राइट? तो वो जो चेतन का, चेतन माने आत्मा चेतन स्वरूप है, और उस आत्मा चेतन स्वरूप का जो प्रकाश इस मन बुद्धि को मिलता है, तो इस मन बुद्धि में मैं हूँ, मैं हूँ, ये एहसास आता है, राइट? अस्मि अस्मि, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ। अच्छा एक बात बताओ, मैं हूँ, ये क्या कभी ऐसा हो सकता है कि तुम्हें ऐसी प्रतीति हो कि मैं नहीं हूँ? क्या ये संभव है?
नहीं, अभी तक ऐसा अनुभव नहीं है।
नहीं ना? अच्छा, कल्पना करो, क्या ऐसा हो सकता है कोई, कोई ये कभी महसूस कर सकता है कि मैं नहीं हूं?
नहीं।
इट्स नॉट पॉसिबल ना। I am, I am, hence I know I am. There can never be a time when I will say no, I, I don't exist. ऐसे ही कोई ये कहे मैं नहीं रहूंगा, ये बात हम नहीं मानते, क्योंकि ये शरीर नहीं रहे ये तो हम समझ सकते हैं। शरीर तो ज्ञानी अज्ञानी किसी का भी जाएगा, सबका ही जाएगा, पर कोई ये कहे मैं नहीं रहूंगा, ऐसा समय कभी नहीं होने वाला। अब जैसे बच्चा भूल से अपनी ड्रेस को मैं मानता है, ऐसे भूल से आपकी बुद्धि शरीर को मैं मानती है और आप इस बुद्धि को मैं मानते हो, और फिर आप कहते हो कि मैं दृष्टा को समझना चाहता हूँ। तो मैं आपका प्रश्न वापस आपको देती हूँ, जब आप ये कह रहे हैं कि मैं दृष्टा को समझना चाहता हूँ, तो ये मैं बुद्धि है, बुद्धि में चेतन का आभास बोल रहा है कि दृष्टा बोल रहा है, कौन बोल रहा है? तो ये प्रश्न आभास को है कि असल में मैं हूँ कौन, देह में हूँ नहीं, ये तो बात बड़ी जल्दी सबको समझ आ जाती, नहीं तो मैंने इतना कठिन नहीं होता। पर मैं मन नहीं हूं ना, ये गले नहीं उतरती बात। तो युक्ति से, प्रमाण से और अनुभव से मैं मन नहीं हूं, ये निश्चय पूर्वक जानना मैं दृष्टा हूं, इस ओर एक पहला कदम होगा। नहीं तो क्या है, गड़बड़ वेदांती हैं बहुत सारे। वो वेदांती क्या करते हैं, वो, वो रटते रहते, मैं दृष्टा हूँ, मैं दृष्टा हूँ, मैं देखने वाला हूँ, मैं देखने वाला हूँ, मैं साक्षी हूँ, मैं साक्षी हूँ, मैं साक्षी हूँ। वो फिर कहते हैं मैं, मैं तो भूल ही गया मैं साक्षी था। तो दृष्टा और मन का क्या फर्क है? मैं आत्मस्वरूप का जो आभास मन में पड़ रहा है उसका और मेरा क्या फर्क है? तो ये, ये बात बारीक है, थोड़ी सी बारीक है, समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, पर इसके ऊपर काम करने की जरूरत है। और मैं दृष्टा स्वरूप हूं, और दृष्टा तो दृष्टा ही है, दृष्टा कभी अदृष्टा नहीं होता है, दृष्टा हमेशा दृष्टा है। पर ये जो बुद्धि है इसके भ्रम जो है वो बने रहते हैं, तो अपना स्वरूप भूल जाता है और बार बार इस हड्डी मांस के शरीर को मैं मानता रहता है।
तो देह से मैं पना हटाना, मन से मैं पना हटाना, बुद्धि से मैं पना हटाना, ये बड़ा चैलेंज है। अब ये मैं हूँ जिस बुद्धि से बोल रहे हैं, बुद्धि जानी जीभ बोली, राइट? अच्छा, जीभ ना बोले पर बुद्धि तो भी जान रही है कि मैं हूँ। अब ये अभी मैं जो है ये बुद्धि के संग एक होके भ्रम से बुद्धि में जो मैंपन बना लेता है, वो मैंपन को उसके मूल चेतन के साथ समझना होगा। चेतन का आभास जो पड़ रहा है मन बुद्धि में, वो आभास वाला मैं नहीं, जिस मूल का आभास है सो मूल मैं हूँ। जब तक ये नहीं जानेगा तब तक दृष्टा मैं हूँ ये नहीं समझ सकता। तो मैं मन बुद्धि नहीं हूँ, पहले ये निश्चय बने। फिर मन बुद्धि में जो आभासित मैं है वो मैं नहीं हूँ, ये निश्चय बने। तो फिर मैं ही दृष्टा स्वरूप हूँ, ये जानना सहज हो जाएगा।